Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है मनी प्लांट का पौधा। मनी प्लांट चाहे आपने इंडोर लगा के रखा हुआ है या फिर आपने घर के बाहर मनी प्लांट लगा कर रखा हुआ और आपका मनी प्लांट बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं कर रहा है, नई पत्तियाँ निकल कर नहीं आ रही है, आपका मनी प्लांट ख़राब हो रहा है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा fertilizer जिसको आसानी से आप घर पर बना सकते हैं। एक homemade fertilizer जिसको आसानी से घर पर बनाकर अपने सभी मनी प्लांट के पौधे में इसको डालकर इसकी ग्रोथ को और पत्तियों की संख्या को बढ़ा सकते हैं। लेकिन इसके साथ ही मनी प्लांट से संबंधित कुछ केयर टिप्स जो कि बहुत ज़रूरी है। काफ़ी सारे लोग सोचते हैं कि सिर्फ खाद दे देने से पौधा हरा भरा रहता है, ग्रोथ करता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हर पौधे का एक विशेष देखभाल करना बहुत ज़रूरी होता है। हर पौधा अलग होता है और उसकी कुछ अलग तरीके से हमें देखभाल करनी पड़ती है। जैसे जैसे मौसम बदलता है तो पौधे की देखभाल भी हमको थोड़ी-थोड़ी बदलते रहनी पड़ती है। तो मनी प्लांट की केयर आपको कैसे करनी है, खाद के साथ इन चीज़ों की जानकारी आपको होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ केयर टिप्स के बारे में। तो टिप्स नंबर वन, सबसे पहले मनी प्लांट को कितना आपको धूप देना है और इसको किस जगह पर रखना है जिससे कि मनी प्लांट की ग्रोथ अच्छी हो। अगर आपने मनी प्लांट को घर के अंदर लगा कर रखा हुआ है तो मनी प्लांट को आप ऐसी जगह पर रखें जहां पर अच्छी खासी दिन की रोशनी आपके मनी प्लांट को मिलती रहे। मनी प्लांट एक ऐसा पौधा है जिसको तेज़ धूप नहीं चाहिए, सीधी धूप इसके ऊपर नहीं पड़नी चाहिए। अगर आपने इसको घर के बाहर लगा कर रखा हुआ है तब भी आप इसको ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इसको सिर्फ रोशनी मिले दिन की, सीधी धूप इसके ऊपर ना पड़े। तो इसके लिए आप मनी प्लांट को किसी शेड वाली जगह पे रखें, जैसे कि आप बालकनी में रख सकते हैं या फिर बाहर अगर आपने रखा हुआ है तो ऐसी जगह पे रखें जहां पर ऊपर से कोई शेड बना हो, सीधी धूप इसके ऊपर ना पड़ रही हो। अगर आपने घर के अंदर रखा है तो किसी अंधेरी जगह पर आप इसको बिल्कुल भी ना रखें। अगर आपने इसको बेडरूम में रखा है और वहाँ पर रोशनी नहीं आ रही है तो आप इसको रोटेट करते रहें, यानी एक दिन के लिए आप किसी ऐसी जगह पर इसको रख दीजिए जहाँ पर इसको रोशनी मिले और फिर दोबारा आप इसको बेडरूम में शिफ्ट कर सकते हैं या फिर ऐसी जगह पर ड्राइंग रूम में शिफ्ट कर सकते हैं जहाँ पर इसको रोशनी नहीं मिल रही है, तब भी आपका मनी प्लांट चल जाएगा। लेकिन इसकी ग्रोथ के लिए रोशनी बहुत ज़रूरी है। तेज़ रोशनी वाली जगह पर ही आप इसको रखें, तभी आपका मनी प्लांट अच्छी ग्रोथ करेगा। इसके बाद टिप्स नंबर टू, वो है मनी प्लांट को कितना पानी आपको देना है। मनी प्लांट को सही पानी देना बहुत ज़रूरी है, यानी सही तरीके से पानी इसके अंदर डालना, कब आपको इसके अंदर पानी देना है और कब पानी नहीं देना है, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आपका मनी प्लांट ख़राब होता है तो सिर्फ बहुत ज़्यादा पानी देने की वजह से ही ख़राब होता है। तो अगर आपका मनी प्लांट घर के अंदर लगा हुआ है तो बिना इसकी मिट्टी को चेक किए आप कभी भी मनी प्लांट के पौधे को पानी ना दें। हमेशा इसकी मिट्टी को पहले आप चेक करें।
अगर आपको इसकी मिट्टी ऊपर से थोड़ी सी सूखती हुई दिखाई दे तभी आप इसके अंदर पानी डालें। अगर आपने मनी प्लांट घर के अंदर लगा के रखा है तो कभी भी आपको इसको भर भर के पानी नहीं देना है, यानी कि पूरा दो मग्गा तीन मग्गा आपने इसके अंदर पानी डाल दिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। पानी आपको सिर्फ इतना देना है जिससे कि इसकी मिट्टी सिर्फ हल्की सी गीली हो जाए। बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा वाटरिंग कभी भी आप मनी प्लांट के अंदर ना करें, ख़ास तौर पे अगर आपका मनी प्लांट घर के अंदर रखा हुआ है। अगर आप बहुत ज़्यादा पानी देते हैं तो आपकी मनी प्लांट के पौधे की मिट्टी में फंगस लग जाता है और आपका पूरा का पूरा पौधा गल जाता है, जड़ नीचे से गल जाती है, जो कि पूरे ही पौधे को ख़राब कर देती है। दूसरी कंडीशन वो बनती है कि आप बहुत ज़्यादा अगर वाटरिंग करते हैं तो अगर आपके पौधे की जो पत्तियां हैं पीली पड़ रही हैं तो ये साइन है कि आप बहुत ज़्यादा पानी आपके मनी प्लांट के अंदर दे रहे हैं। तो जैसे ही आपको आपके पौधे की जो पत्तियां हैं वो पीली पड़ती हुई दिखाई दे तो आपको अलर्ट हो जाना है और पानी डालना बिल्कुल भी बंद कर देना है। कुछ लोगों के मेरे पास कमेंट्स आए कि जो मनी प्लांट का टिप है वो ब्राउन हो जाता है। मनी प्लांट का टिप अगर आपका ब्राउन हो रहा है, जैसे कि आप देखिए ये वाली पत्ती, इसका टिप ब्राउन हो रहा है, तो इसका टिप ब्राउन तब होता है जब मनी प्लांट को पानी की ज़रूरत है और आपने उसके अंदर पानी नहीं डाला और कुछ दिन तक मनी प्लांट बिना पानी के रह गया। तो ये कंडीशन तब बनती है जब पानी आपने बिल्कुल ही कम कर दिया अपने मनी प्लांट के अंदर और उसकी जो जड़ें हैं वो बिल्कुल प्यासी हो गई हैं, तभी इसका जो टिप है वो सूखना शुरू कर देता है। तो इसीलिए आप हफ्ते में एक बार अपने मनी प्लांट के पॉट को ज़रूर चेक करें। जैसे ही मिट्टी आपको सूखती हुई दिखाई दे फटाफट से आप उसके अंदर पानी डाल दीजिए ताकि ये जो टिप ब्राउन हो रही है ये ब्राउन होने से बच जाए। इसके बाद टिप्स नंबर थ्री, अगर आपको अपने मनी प्लांट को बुशी बनाना है यानी बहुत ज़्यादा घना बनाना है तो टाइम टाइम पर इसकी जो लंबी लंबी ब्रांचेस है इनको आप काटते रहिए। लेकिन अगर आप इन लंबी ब्रांचेस को अपने पौधे के अंदर रखना चाहते हैं तो पॉट को थोड़ा ऊंची जगह पे रखें या फिर आप इसके अंदर कोई क्वायर स्टिक लगा सकते हैं। अगर आप अपने मनी प्लांट की ब्रांचेस को ऊपर की तरफ ग्रो करना चाहते हैं तो इसके अंदर क्वायर स्टिक लगा दीजिए और जितनी भी लंबी ब्रांचेस हैं उनको उस क्वायर स्टिक में आपको लपेटते जाना है, जिससे कि पौधे की ब्रांचेस को ऊपर ग्रो करने के लिए अच्छा खासा सपोर्ट मिल जाए। या फिर आपने किसी ऊंचाई पर रखा है तो नीचे अगर ब्रांचेस आती हैं तो, तो वहाँ पर भी इन ब्रांचेस को नीचे लटकने के लिए अच्छा खासा स्पेस मिल जाए, ऐसी जगह पर आपको इन पौधों को रखना है। इनको अगर आपको काटना है तो इसको काटने का सही तरीका है। सही तरीके से अगर आप काटेंगे तो आपका पौधा ज़्यादा बुशी होगा, ज़्यादा घना होगा। जैसे कि आप देख रहे हैं ये चार इंच के पॉट में लगा हुआ है और इसमें काफ़ी बड़ी ब्रांच हो गई है, तो इसको मैं यहाँ से काट दूँगी। आपको इसको बिल्कुल बेस से काटना है, तभी जो ब्रांच आएगी वो बिल्कुल बेस से निकल कर आएगी। अब ये जो ब्रांच हमने काटी है ये बिल्कुल भी वेस्ट नहीं है, इससे हम नए पौधे तैयार कर लेंगे।
मनी प्लांट की हर एक पत्ती एक पौधे के बराबर है, क्योंकि इसकी हर नोड से एरियल रूट्स निकल कर आते हैं और जैसे ही आप इसको मिट्टी में ग्रो करेंगे या फिर पानी में आप इसको ग्रो करेंगे, एकदम से इसकी जड़ें निकल कर आ जाती है। इनकी जड़ों को ग्रो करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम की ज़रूरत नहीं होती है, मुश्किल से ये पंद्रह से बीस दिन जड़ों को निकालने में लेती हैं। तो अभी टाइम अच्छा है, यानी सितंबर तक आप मनी प्लांट के पत्तों को ग्रो कर सकते हैं, लेकिन इसके बाद ठंड में इनको जब भी हम ग्रो करेंगे तो उतने अच्छे ये ग्रो नहीं होते हैं। गर्मियों का जो टाइम है और बरसात का जो टाइम है वो अच्छा टाइम होता है इसके पत्तों को ग्रो करने का, और आसानी से जड़ें निकल कर आ जाती हैं, क्योंकि जो ठंड है उसमें मनी प्लांट की ग्रोथ थोड़ी सी कम हो जाती है और आपको मनी प्लांट की केयर भी कुछ अलग तरीके से करनी पड़ती है। उसके ऊपर वीडियो मैं आपके साथ आगे शेयर करूंगी कि विंटर में हमें मनी प्लांट की केयर कैसे करनी है। ये जो कटिंग आप देख रहे हैं, आज से चौदह पंद्रह दिन पहले जो मैंने आपके साथ वीडियो शेयर किया था, तब मैंने ये कटिंग ग्रो की थी और सारी की सारी लगभग कटिंग हेल्दी है। तो इसका रिजल्ट भी मैं आपको दिखा देती हूँ। इसमें एक नई ग्रोथ भी दिखाई दे रही है, इसका मतलब नीचे जड़ों ने ग्रोथ करना स्टार्ट कर दिया है। चलिए एक पत्ती को निकाल कर देखते हैं कि कितनी जड़ निकल कर आ गई है इसके अंदर। वैसे आप जब भी कटिंग लगाते हैं तो एक महीने से पहले आपको कटिंग को डिस्टर्ब नहीं करना है, लेकिन मैं आपको इसको दिखा देती हूँ कि जब भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ तो कई सारे पौधे मैं तैयार कर लेती हूँ और इसमें दो तीन जड़ें निकल कर आ गई है इस पत्ती में। इसको मैं फिर से वैसा का वैसा ही वहीं लगा देती हूँ और कुछ दिन और मैं इनको इसी पॉट में रहने दूँगी ताकि अच्छे से इसकी जड़ें निकल कर आ जाएँ, तभी इसको मैं बड़े पॉट में शिफ्ट करूँगी। इसकी कटिंग को किसी भी नॉर्मल मिट्टी में अगर आप लगा देंगे तो कटिंग ग्रो हो जाती है। सिर्फ कोकोपीट में लगाने से भी मनी प्लांट की कटिंग बहुत अच्छे से निकल कर आ जाती है। जब भी आप कटिंग लगाएंगे तो कटिंग लगाते समय मिट्टी को बहुत ज़्यादा चिकनी मिट्टी का इस्तेमाल आप ना करें, हल्की सी भुरभुरी मिट्टी आपको लेनी है, तभी जड़ें अच्छी निकल कर आती हैं। पानी में भी हम कटिंग को बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। कुछ दिन पहले जब मैंने अपने एक ब्रांच को निकाला था तो उसकी कटिंग को मैंने पानी में ग्रो कर दिया था, तो उसको भी मैं आपको दिखा देती हूँ। इसमें भी काफ़ी अच्छी जड़ें निकल कर आ गई है और मुश्किल से पंद्रह बीस दिन हुए हैं इस कटिंग को ग्रो किए हुए। कुछ लोगों के कमेंट्स आते हैं कि उनकी कटिंग पानी में ख़राब हो गई। आपको पानी बदलते रहना है, कम से कम हफ्ते में एक बार आप पानी को ज़रूर बदलें तो आपकी कटिंग कभी भी ख़राब नहीं होगी। पानी को ना बदलने से, पानी में फंगस लगने से जो जड़ें हैं वो गल जाती हैं, तो इसीलिए पानी में जब भी हम कटिंग को ग्रो करते हैं तो हमारी कटिंग ख़राब हो जाती है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। इसके बाद टिप्स नंबर फाइव, अगर आपके मनी प्लांट के पौधे में पत्तियां कुछ ब्राउन होकर सड़ रही हैं या ख़राब हो रही हैं तो टाइम टाइम पर इन पत्तों को ज़रूर निकालते रहें, वरना ये पूरे के पूरे पौधे में फंगस लगा देती हैं, जिससे कि आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। ये जो पौधा आपको दिखाई दे रहा है इसको भी मैंने कटिंग से ग्रो किया था। तो अगर आप घर में मनी प्लांट को उगाते हैं तो जितना चाहे मनी प्लांट को आप घना बना सकते हैं, जितनी चाहे कटिंग लगाकर अपने पौधे को ग्रो कर सकते हैं। एक बार अगर आपको मनी प्लांट को ग्रो करने का और उसको लगाने का टेक्निक पता चल गया तो आप मनी प्लांट मार्केट से ख़रीदना भूल जाएंगे और घर में ही बहुत सारे मनी प्लांट के पौधे तैयार कर लेंगे।
इसके बाद है टिप्स नंबर सिक्स, जो है मनी प्लांट का पॉटिंग मिक्स। जैसा कि मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में भी बताया था, अगर आप मनी प्लांट घर के अंदर लगाते हैं तो मनी प्लांट में सिर्फ दो चीज़ों का इस्तेमाल करें आप। आप साठ प्रतिशत कोकोपीट और चालीस प्रतिशत वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करें। इसके अलावा आपको कुछ भी इसके अंदर डालने की ज़रूरत नहीं है। इससे मनी प्लांट की जो रूट है, जो जड़ों की ग्रोथ है, वो बहुत ही बढ़िया होती है। तो जितनी अच्छी जड़ों की ग्रोथ आपके पौधे की होगी, आपका पौधा उतना ही अच्छा ग्रोथ करेगा। कोकोपीट आप बहुत ही आसानी से ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से आजकल अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट से मिल जाता है। आप कहीं पे भी रहें, किसी भी एरिया में रहें, ऑनलाइन आप मंगाकर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आजकल नर्सरी वालों के पास भी कोकोपीट मिल जाता है। तो मनी प्लांट को उगाने के लिए सिर्फ दो चीज़ों का इस्तेमाल करें इसकी पॉटिंग मिक्स में, साठ प्रतिशत कोकोपीट और चालीस प्रतिशत वर्मी कंपोस्ट। आपके मनी प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। इसके बाद आता है टिप्स नंबर सेवन, जो कि है मनी प्लांट का fertilizer. इसकी ग्रोथ को बढ़ाने के लिए बहुत से आसान homemade सॉल्यूशंस है, जो कि पिछले वीडियो में भी मैंने आपके साथ शेयर किया था, और आज के वीडियो में भी मेरे पास एक ऐसा ही सॉल्यूशन है जिसका इस्तेमाल करके आप अपने मनी प्लांट की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं। आजकल हमारे घरों में तोरी या फिर तुरई, जिसे आप ब्रिज गार्ड भी कहते हैं, बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इस सीज़न में तोरी बहुत ही आसानी से मिल रहा है। तो इनके छिलकों को आप फेंक देते हैं, तो आप इनके छिलकों को कभी भी ना फेंकें अगर आपके घर में मनी प्लांट है या फिर कोई और पौधा है। हर पौधे में आप इसके fertilizer का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो तोरी के छिलके हैं, इसके अंदर बहुत ही अच्छी मात्रा में आयरन, मैग्नीशियम और जिंक पाया जाता है, जो कि आपके पौधों की ग्रोथ को बढ़ा देता है। काफ़ी सारा न्यूट्रिशन पाया जाता है इसमें, काफ़ी सारे विटामिन्स पाए जाते हैं जो कि पौधे की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए बहुत ही बढ़िया काम करते हैं। तो इनके छिलकों को आप कभी भी ना फेंकें। इन छिलकों से आप बहुत ही आसानी से लिक्विड fertilizer घर के अंदर तैयार कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो इनके छिलकों को चार से पाँच मिनट के लिए पानी में उबाल कर जो पानी तैयार होता है उसको छान करके उसके अंदर और पानी मिला करके अपने पौधे के अंदर डाल सकते हैं। दूसरा तरीका जो कि है मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। इसके लिए आपको कुछ छिलकों को इकट्ठा कर लेना है। आप चाहें तो इन छिलकों को फ्रीज़ में रख सकते हैं। फ्रीज़ में रखने से ये छिलके ख़राब नहीं होंगे, लेकिन लिक्विड fertilizer बनाने के बाद आपको उसको स्टोर करके नहीं रखना है। एक बार आपने इसका fertilizer तैयार कर लिया तो उस fertilizer को हम ज़्यादा दिन स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। जिस दिन आप ये fertilizer तैयार करेंगे उसी दिन आपको इस fertilizer का इस्तेमाल अपने पौधे के अंदर करना है। आप चाहें तो छिलकों को दो चार दिन के लिए फ्रिज में रख सकते हैं और जब भी आपको टाइम मिले तो इसका लिक्विड fertilizer अपने पौधे के लिए तैयार कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, कोई भी प्लास्टिक का आपको कंटेनर लेना है और उसमें इन छिलकों को भिगो करके कम से कम एक दिन के लिए रख देना है।
काफ़ी सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि मैडम जो चीज़ आपने इस्तेमाल की वो मात्रा कितनी ली, तो छिलकों की और पानी की मात्रा की जानकारी भी मैं आपको दे देती हूँ। जो छिलके मैंने लिए थे उसकी मात्रा एक किलो थी, यानी एक किलो तोरी के छिलकों का इस्तेमाल यहाँ पे मैं कर रही हूँ। और जो मैंने पानी लिया था, जो आपको ये छोटा सा मग दिखाई दे रहा है, इससे नाप कर मैंने चार मग पानी लिया है। लगभग चार गिलास के आसपास मैंने पानी का इस्तेमाल किया है। तो पानी की मात्रा या छिलके जितने भी आपके घर में निकलते हैं उसके हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद इसको हम कम से कम एक दिन के लिए ऐसे ही भिगोकर छोड़ देंगे और अगले दिन जो लिक्विड fertilizer बनकर तैयार होता है उसका इस्तेमाल हम हमारे पौधे के अंदर करेंगे। अगले दिन कुछ इस तरीके का रिजल्ट आपको मिलेगा। पानी का रंग और छिलकों का रंग दोनों ही एकदम से बदल चुका है। आप चाहें तो इसे एक दिन से ज़्यादा के लिए भी भिगोकर रख सकते हैं, लेकिन जितने ही ज़्यादा दिन आप छिलकों को भिगोएंगे उतनी ही ज़्यादा पानी की मात्रा इसको डाइल्यूट करने के लिए आपको बढ़ाते जाना है। इसके बाद इस लिक्विड fertilizer को हम पहले छान लेंगे और छानने के बाद जितना लिक्विड fertilizer आप लेंगे उसका दुगना पानी आपको इसके अंदर मिलाकर इसको डाइल्यूट करना है और उसके बाद फिर आपको इसको अपने पौधे के अंदर डालना है। तो ये लिक्विड fertilizer तैयार हो गया है। तो इसको मैं अपने सभी मनी प्लांट के पौधे में डाल दूंगी और जो लिक्विड fertilizer मेरे पास बच जाएगा एक्स्ट्रा उसको मैं अपने और पौधों में भी डाल दूंगी। तो ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ मनी प्लांट में इसको डालें, आपके पास जितने भी पौधे हैं, चाहे कोई फ्लावरिंग प्लांट भी आपके पास है और उसके अंदर आयरन की, मैग्नीशियम की कमी आपको दिखाई दे रही है, पत्ते पीले पड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो वहाँ पर भी ये fertilizer बहुत ही बढ़िया काम करेगा, क्योंकि इसके अंदर आयरन की और मैग्नीशियम की अच्छी मात्रा पाई जाती है। जितने भी हरे छिलके वाले आजकल सब्जियां आपके पास हैं, उन सभी हरे छिलकों का लिक्विड fertilizer बनाकर आप अपने सभी प्रकार के पौधों में डालकर उसकी फ्लावरिंग और उसके अंदर पाए जाने वाले कुछ न्यूट्रिशन की कमी जैसे कि मैग्नीशियम और आयरन की कमी को आप नेचुरल तरीके से पूरा कर सकते हैं। ये जो fertilizer है इसका इस्तेमाल आपको पंद्रह दिन में एक बार अपने पौधे में करना है, इससे ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। कुछ दो तीन इस्तेमाल से ही आप देखेंगे कि आपके पौधे में अंतर पता चलने लग जाएगा। आपकी पत्तियां पहले से ज़्यादा हरी हो जाएंगी और ज़्यादा नई पत्तियां निकल कर आएंगी आपके मनी प्लांट के अंदर। तो फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा हम मार्केट का fertilizer ही इस्तेमाल करें, इन नेचुरल fertilizer का इस्तेमाल करके भी आप अपने मनी प्लांट की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.